खड़गांव रोड पर सफर करने का जब अवसर आता है तब अक्सर मुंह से शब्द निकलता है, नहीं रे बाबा, यह सीमेंट सड़क का काम कब पूरा होगा। यहाँ से गुजरने वाले हजारों नागरिकों के लिए मन का यह एक बड़ी समस्याजनक प्रश्न है। लॉकडाउन से पहले से ही चल रहे सीमेंट रोड पर काम आधा ही हुआ है, जो कि केवल दो किलोमीटर लंबा है। इसलिए इस बात का संकेत नहीं है कि इसमें और कितने महीने लगेंगे, जिससे नागरिकों में नाराजगी है। वाड़ी खड़गांव रोड बहुत यातायात में व्यस्त रहने वाला रास्ता है। सड़क के किनारे बसी बस्तियां जैसे कि खड़गांव तक गोडाउन, टेकड़ीवाड़ी, सोनबा नगर, लावा आदि खड़गांव तक बस्तियां बनी हुई हैं, इसलिए इस रोड पर बहुत अधिक निर्भरता है। इतनी यातायात में व्यस्त सड़क पर लॉकडाउन से पहले ही सीमेंट रोड पर काम शुरू हो गया था। बीते आठ महीने पहले शुरू की गई इस सड़क पर काम बहुत ही धीमी गति से हो रहा है। वन वे ट्रैफिक के कारण ट्रैफिक जाम की समस्या आम हो गई है। ट्रक और अन्य वाहन आधे घंटे और कभी-कभी घंटों तक ट्रैफिक जाम का कारण बनते हैं। ऑफिस और अन्य जरूरी काम के लिए घर से निकलने वाले लोगों को इस सड़क पर काफी नुकसान उठाना पड़ता है। काम धीमी गति से चलने के कारण सामग्री सड़क पर पड़ी रहती है और सड़क पर गड्ढे होने के कारण यातायात करने वाले भारी वाहनों से गड्ढों की धूल स्थानीय नागरिकों को चौबीसों घंटे सहन करनी पड़ती है, जो नागरिकों के स्वास्थ्य के लिए काफी हानिकारक है। वाहनों के आगमन से भीड़-भाड़ वाली इस सड़क को नागरिकों के लिए बहुत अधिक हानिकारक है और इससे दुर्घटनाओं का खतरा भी बढ़ गया है। इस सड़क पर पहले भी कई हादसे हो चुके हैं। यह मार्ग आगे कलमेश्वर काटोल से जुड़ा हुआ है। इस सड़क के दोनों ओर बड़ी संख्या में गोदाम हैं, जो लगातार हल्के और भारी वाहनों से भीड़ जमाए रहते हैं। गोदाम में आने वाले रात और दिन के ट्रक और इसमें धीमी गति से सड़क का काम दोपहिया और पैदल चलने वालों के लिए मुश्किल होता जा रहा है। सड़क हमेशा व्यस्त रहने के कारण यातायात कर्मी को काफी भुगतना पड़ता है। यह सड़क पहले ही बाधित यातायात से त्रस्त है। हालांकि एक सीमेंट सड़क का निर्माण किया जा रहा है, लेकिन सड़क संकरी हो गई है। नागरिक कह रहे हैं कि संकरी सीमेंट सड़क के निर्माण से इस सड़क पर फिर से ट्रैफिक जाम हो जाएगा। पिछले कई वर्षों से टेकड़ीवाड़ी में सीवेज पानी रास्ते पर आके बहते रहता है, जिससे दुर्गंधी का प्रमाण बढ़ते जा रहा है। सब्जी विक्रेताओं, फल फूल, छोटे और बड़े जैसे व्यापारियों ने फुटपाथ पर अपनी दुकानों को फिर से खोल दिया है, जहां सीमेंट सड़क का काम किया गया है। तथ्य यह है कि सड़क निर्माण समान रूप से नहीं किया गया है।
इसलिए इस प्रकार के खिलाफ तत्काल कार्रवाई की जानी चाहिए। साथ ही नागरिकों ने मांग की है कि वाड़ी खड़गांव सीमेंट रोड का काम जल्द से जल्द पूरा किया जाए। किनारे बने मकानों से सीवेज सड़क पर आ रहा है। टेकड़ी वाड़ी का सीवेज पानी सड़क पर बहने के कारण यहाँ बड़े बड़े गड्ढे बन गए हैं। इस स्थान पर अक्सर दुर्घटनाएं हुई है और स्थानीय लोगों द्वारा सीवेज का प्रावधान नहीं किए जाने के कारण यातायात करने वाले लोगों को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.